नमस्ते friends, welcome to my channel. तो आज हम बनाने जा रहे हैं ginger powder यानी अदरक सोंठ का पाउडर। तो इसके लिए हमें अदरक चाहिए। तो अदरक हम अपने आवश्यकता के अनुसार से लेंगे और इन्हें अच्छी तरह से साफ करके पानी में भीगने के लिए आधा घंटा रख दे और फिर चम्मच से इसका छिलका उतारे तो बहुत ही आसानी हो जाती है छिलका उतारने में। तो आप ऐसे ही कीजिएगा। तो मैंने अदरक को पहले से छिलका उतार कर रखे हैं, वो ले लेते हैं और इन्हें हटा देते हैं। तो अब इन्हें हम एक ग्रेटर की सहायता से इसे घिसेंगे इस तरह से। सभी अदरक को इसी तरह से हम घिस लेंगे पहले। तो सभी अदरक को इसी तरह से घिसकर तैयार कर लेंगे पहले। अब इन्हें इसी तरह से एक ट्रे अथवा प्लेट में फैलाकर धूप में हम रखेंगे सूखने के लिए। एक से दो दिनों में ये सूख जाते हैं, अच्छे धूप हो तो, नहीं तो तीन दिन भी लग सकते हैं। तो देखिए मैंने इसमें सूखने के लिए रखे थे और ये दो दिनों में सूखकर तैयार हो गए हैं। ये बहुत ही अच्छी तरह से सूख गए हैं। तो इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं और देखिए मैं आपको दिखाती हूँ पास से। इसे इस तरह हाथों से मसलने से ये पाउडर के फॉर्म में आनी चाहिए। देखिए पाउडर जैसे बन रहा है, तो ये तैयार है पाउडर बनाने के लिए। तो मिक्सी जार में डाल लेते हैं और चलते हैं इसे पीसने के लिए। तो अब ये पीसकर तैयार है। देखिए एक दो बार ढक्कन खोलकर चलाकर पीसिएगा तो अच्छे से पीस जाएंगे। तो अब एक छलनी की सहायता से इन्हें छान लेते हैं। तो ये अच्छी तरह से छन रहे हैं, यानी हमारा अदरक बहुत ही अच्छे से सूखा था तो ये पाउडर भी बहुत फाइन बना है। और ये आप देख रहे हैं ये अदरक का रेशा है। बाजार में दो तरह के अदरक मिलते हैं, एक रेशे वाले और एक में रेशा नहीं होता है। वैसे बाहर से नहीं पता चलता है कि इसमें रेशा है या नहीं। तो इन्हें आप साइड में रखकर यानी अलग से रखकर इसे चाय वगैरह में अथवा मसाले में डालकर पीस सकते हैं। और इन्हें किसी एयरटाइट बॉक्स अथवा कांच की बोतल में भरकर रख लें और पाँच छः महीने से भी ज़्यादा चल सकते हैं यदि आपके अदरक अच्छी तरह से सूखे हो तो। ये बहुत ही अच्छे पाउडर बने हैं और घर का बना हुआ पाउडर का बाहर का पाउडर से कोई कंपैरिजन नहीं है, क्योंकि हम अपने हाथों से बनाए हैं और कोई मिलावट नहीं किए हैं इसमें। तो ये बहुत ही शुद्ध है और टेस्टी भी। तो आप भी इस तरह से घर पर बनाइए अदरक पाउडर और यूज कीजिए। इसे आप चाय में डाल सकते हैं, पिज़्ज़ा डो बनाते समय हमें ये चाहिए होती है। गरम मसाला आप जब बनाते हैं घर में पाउडर तो उसमें डाल सकते हैं, ग्रेवी में डाल सकते हैं, टोमेटो सॉस में हमें बनाते समय चाहिए होती है। तो अब आप इन्हें घर पर बनाकर यूज कीजिए और अपना अनुभव मेरे साथ कमेंट के द्वारा शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ।